ओम शांति। मैं आराध्या ठाकुर आज आप सबको ब्रह्मा कुमारी संस्था के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। 1919 में स्थापित लीग ऑफ नेशंस का प्रयास जब असफल हो गया और विश्व पर जब युद्ध के बादल मंडराने लगे तो इन परिस्थितियों के बीच सन 1937 में सिंध हैदराबाद के प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। दादा लेखराज नामक हीरों के सुप्रसिद्ध व्यापारी थे, जिनके तन में परम पिता परमात्मा शिव ने प्रवेश किया। परमात्मा के निर्देशों को मानते हुए दादा ने संस्था की स्थापना की, जिन्हें प्रजापिता ब्रह्मा नाम से जाना जाने लगा। भारत पाकिस्तान के बंटवारे के पश्चात इसका मुख्यालय माउंट आबू को बनाया गया। माउंट आबू का नेचुरल और रूहानी वातावरण सारे विश्व में शांति और पवित्रता की किरणें फैलाता है। प्यारा madhuban प्रतिवर्ष लाखों मेहमानों का स्वागत करता है। वहाँ स्थायी रूप से लगभग 5000 भाई बहनें सारी संस्था की सेवा करती हैं। इस संस्था सेवा केंद्रों को बहनें चलाती हैं। ये संस्था संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा मान्यता प्राप्त है और इसका गैर सरकारी सदस्य है। ये विश्वविद्यालय भारत के कोने-कोने में फैला है। भारत में इसके 8500 केंद्र हैं और महाद्वीपों में 145 केंद्र हैं। इस संस्था को नेशनल पीस अवार्ड से सम्मानित किया गया था 1981 में। सभी जाति धर्म से संबंधित लोग इस विद्यालय में प्रवेश कर सकते हैं। इसकी उनसे कोई फीस नहीं ली जाती। इस संस्था की सेवाओं में विभिन्न वर्गों के 20 विंग है, जैसे वैज्ञानिक, राजनीतिक, मीडिया, शिक्षक आदि। इस संस्था का उद्देश्य विश्व भाईचारे की भावना को जागृत करके तनाव मुक्ति जीवन बनाना है। बच्चों एवं युवाओं का चरित्र निर्माण करना है। ओम शांति। रूहानी बच्चों के रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते।